हलो दोस्तों मैं हूँ देव जी और आप देख रहे मेरे साथ सौफ्ट म्यूजिक थिरी आज हम स्री विश्नु नाराण भातखंडे जी के जीवन के बारे में बात करेंगे स्री विश्नु नाराण भातखंडे का जन्म 10 अगस सन 1860 को बंबई प्रांत के बालकेश्वर नामकस्थान में क्रिश्न जन्माष्ट में के दिन हुआ था उन्हें संगीत सीखने की प्रेणा उनके पिताजी से मिली थी अतावे स्कूली सिच्छा के साथ संगीत सिच्छा भी ग्रहन करते थे उन्होंने सितार, गायन और बास्वरी की सिच्छा प्राप्त की और तीनों का अच्छा भ्यास किया सेठ, बल्लभदास से सितार और गुरुरावबुआ, बेल बाथकर, जयपूर के मुहम्मद अलि खां गौलियर के पंडित एकनाथ रामपूर के कसबे अली खां आदे व्यक्तियों से गायन सिखा सन 1883 में B.A. और 1890 में L.L.B. की परिचाएं उत्रिंड की कुछ समय तक आप वकालत भी करते रहें किन्तु वकालत में मन नहीं लगने के आड़ अपने वकालत छोड़ दी और संगीत की सेवा में लग गए इनकी समय तक संगीत के सास्त पच्छ की तरफ बिसेज ध्यान नहीं दिया जाता था संगीत सिच्छा सिर्फ मोखे ग्यान और गुरुसुल से परंपरा पर आधारित थी जिसके कारण संगीत के मूल सिधानतों को लेकर सभी संगीत तक एकमत नहीं थे अतह उस समय गायन वादर में बहुत सी विसमताएं थी 1940 में इनकी संगीत यात्रा प्रारंब हुई भातखंडे जी ने देश के विभिन भागों का ब्रमड किया और संगीत के प्राचीन गरंथों को इकठा किया वे संगीत के अनेक विद्वानों से मिले जिस प्रकार भी हो सका जैसे कि धन देकर सेवा करके या सिस्से बनकर उन् कि स्वर्डीपी हिंदुस्तानी संगीत पध्धती क्रमिक पुष्टक मालिका के नाम से छह भागों में प्रकासित कराई संगीत के सास्त्री ज्यान के लिए भातखंडे जी ने हिंदुस्तानी संगीत पध्धती के चार भाग मराठी भासा में लिखे जो बाद में हिंदी म था अभिनाव राग मंजरी नामक पुष्ट के लिखी क्रियात्मक संगीत को लिपी बद्ध करने के लिए एक स्वर्लीपी की रचना की जो भातखंडे स्वर्लीपी पधती के नाम से प्रसिद्ध है यह पधती अत्यन्त सरल और सुबोध है थाट राग वर्गी करण को स्वि संगीत अकादमी अस्थापित करने का प्रस्ताव सरसम्मत्ती से पारित हुआ सर 1925 तक उन्हें पांच बड़ी संगीत संगीत संगीलन आयोजित कि बातखंडे जी के प्रेत्न से कई संगीत विद्ध्यालेओं की अस्थापना हुई उनमें से मुख्य है मैरिस म्यूजिक इसका वरतमान नाम भातखंडे संगीत महाविद्ध्याले लखनव माधव संगीत विद्ध्याले गालियर तथा म्यूजिक कॉलेज बड़ोदार इस प्रकार भातखंडे जी जीवन भर संगीत की सेवा करते रहें और 19 सितंबर 1936 को उनका सरगवास हो गया